और उसके बाद भी हमने देखा कि अच्छी मजबूती रही, इन्होंने एक बार लिया तो अच्छा मुनाफ़ा हो रहा था, इनको लगा के और मुनाफ़ा बढ़ जाएगा, और ज्यादा शेयर ले लिए, लेकिन अभी डस ग्यारा रुपए के नुकसान पर है, ये सेक्टर क मार्केट सेंसस से भी कातोड़ा उपर ही स्टॉक चल रहा, पर एक बड़ा पॉजिटिव सेंटिमेंट, ओर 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 हॉजिंग पैनाइन्स और न्वी अक्सिस के लिए, वह है रेटकट की एक्सपेटेशन, अगर आने वाले दिन में रेटकट होता है, क्योंकि मुझे चां थोड़ा टाइम इनको देना पड़ेगा, मुझे लग रहा है, 180 तक भी श्टॉक जा सकता है, तो थोड़ा टाइम देंगे, तो डेफिलेटली, 171 के लेवल से आ जाएंगे, पर मैं को लग रहा है, थोड़ा स्लो मूविंग रहेगा कुछ दिन के लिए, क्योंकि अल्री ए था, 608 पर ले रखा है, होल्ड करूं या सेल करूं, कोई न्यूज है क्या इसमें, रोजल इंडिया के शेर क्या रिक्मेंट किये थे सर, आपने, 608 पर इन्होंने लिए हुए है, और अभी का भाव जो देखने को मिल रहा है, एक सो चोवन रुपे के आसपास चल रहा है, आज पांच परसेंट का जो है, लोवर सर्कृट लगा हुआ है, सर कोई यहाँ पर कोई स्प्लिट हो गरा हुआ है क्या, प्योंकि इनकी खरीच से तो या तो काफी जादा दबाओ देखने को मिल रहा है, आपके टिपड़ी क्या होगी इस पर, पूपल जी मैंने रोसल इं यह हो सकता है, सर कि आजकर एक नहीं रड़नीती चली है, कि जब प्रस्ट जो है कई बार शामिल नहीं हो पाते हैं, तो एक्सपर्ट के उपर कि इनके कहने पर इलिया था, इनसे ही जवाब दिलवा दिजे, तो अभी तो फिलाल काफी नुकसान में, मुझे नहीं पता, इन इननों क्या रीजन है, पर कोई ना कोई बड़ा कॉर्परेट अक्शन जरूर है, को इतनी बड़ी गिलावट मुझे नहीं लगना स्टॉक में आनी चाहिए, कॉर्परेट अक्शन एक बार चेप करेंगे, तो पता चाहिएगा, पर मेरा चार्ट परसंट कोई ना कोई चलिए अगरे दर्शक के पास चलते हैं, और देखते हैं कि आखिर में यहाँ पर क्या कुछ प्रस्ट नहीं आ रहे हैं, एस्जेवियन को लेकर के अगला सवाल है, और ये सवाल मोहिप शेख ने पूछा है, इनके पास 149 के भाव पर इन्होंने ये शेर ले रखे हैं, एस 149 का भाव 20 रुपे पर शेर का नुकसान हो रहा है, खबरों में लगातार रहा है शेर ये, लेकिन अभी फिलाल के लिए सुष्टी ही देखने को मिल रही है, विपुल जी मल्टी वीक सपोर्ट के आसपास है, यहाँ से हो सकता है, श्टॉक पलटतावा नज़रा है, क्यों मुझे लग रहा है, थर्ड leg of rally, SJVN, NX PCA से स्टॉक में आ सकती है, खरीदारी की सलाह नहीं है, पर जिन किसके को अभी होल्ट करें, एक मोमेंटम मुझे लग रहा है इन स्टॉक में देखने को मिलेगा, SJVN की जातक बात है, 124 के स्टॉप लोग करें, 124 वीकली सपोर्ट है, तो होल्ट करें, 124 का स्टॉप लोग करें, चाली, तो जो स्टॉप लोग करें, उसको ध्यान रखिया आप, इस बीच दिप्ति भारत द्वाज जी कह रहे हैं, अरुन सर ने ये स्टॉक कभी दिया ही नहीं है, तो आपको कहने के आवशकता नहीं है, बहुत सारे आपक तो शेयर 180 के भाव पर ले रखे हैं, अभी ये एवरिजिंग करना चाहा रही है, किन भाव पर मुझे एवरिजिंग करनी चाहिए, अभी अगर आईयसू की बात करें, तो 170 के आसपास ये शेयर फिलाल के लिए टेट करता हुआ दिखाई दे रहा है, इनकी खरीद 180 की है, क सब्सक्राइब करना चाहिए, अगर प्राइस कट की बाते भी अल्रेडी चल रही है, अगर प्राइस कट होता है, तो अगर इन कंपनिस के लिए नेगेटिव हो जाएगा, क्योंकि अगर ओर और और प्राइस घटते है, तो हो सकता है आपको थोड़ा बहुत इनके मार्जि सब्सक्राइब करना चाहिए, अगले दर्शक के पास चलते हैं, हमाई पास इस समय रजनीश तिवारी जी मार्जिवारी जी मार्जिवारी चाहिए, मोझूद हैं, रजनीश जी को नवस्कार, नवस्कार सरन, वेकुल सर कैसे हैं आप, ऊपर बिलकुल सर, बिलकुल, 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 आपके प्रशनों को शामिल किया जाता है, आपके सुपर चैट भी प्राप्त होते हैं बहुत-बहुत धन्यवाद आपका कारिक्रम में नियमित बने रहने के लिए बताईए सार आज क्या प्रस्थन पूशा है अच्छा तो एंजल वन जी जी बाइस सो पचास जी और कितने समय तक होड़ कर सकते हैं से आप सर लास्ट ये दिवाली तक हम होल्ड कर सकते हैं एक कोई टाइट स्टॉप लॉस गिला दीजिए अरुन सर्थे जिस्ते हम ज्यादा ना सह सकें बिल्कुल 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 ये बड़ी अच्छी आपकी स्टेट्जी है कि आप इस पस्ट रूप से जानना चाहते हैं कि ये एक महीने का नजरिया है दिवाली के पहले निकल जाएंगे और इक स्टॉप लॉस टार्गेट क्या होने चाहिए पच्छिस सो चानवे का भाव भी है बाइस सो पचास के भाव पर आपने लिये हुए तो कोई ट्रिलिंग स्टॉप लॉस या स्टॉप लॉस का इने आप सजस्ट करेंगे ताकि इनका मुनाफ़ा सुरक्षित रहे और यहां से क्या टार्गेट आपको दिखाई दे रहे हैं इस शेयर पर हम नहीं डाले तो जो है पिछले अगर हम देखें पांच-छे महीने मे थोड़ी सुस्ती यरूर दिखाई है चार साढ़े चार परसंट का निगेटिव रिटर्न यहां पर रहा है आपकी सलाह क्या रहेगी एंजल वन को ले करके विपुल जी पहले तो काफी अच्छा लगा है इन्होंने एक अच्छी स्टाटेजी बनाई है नोरो जो भी अच्छी स्टाटेजी इन्होंने थे और नेचे में अच्छे लेवल पर बाई किया है तो थोड़ा टाइम दे एक से दो मैने का टाइम मिनिमम लेके चले मुझे लगए 2900 से 3000 तक की लेवल्स आपको इंजल वन में देखने को में सकते है तो अच्छी स्ट्रेजी इन्होंन पर में 2900 से 3000 यह दो टार्गेट मुझे लग रहा है एक से दो मैने के अंदर स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं तो काफी अच्छा स्टॉक खरीदा है और अच्छे लेवल की आसपास खरीदा है तो यहां से 200-300 रुपए और आपको स्टॉक में करेंचल से देखने को मिल स है कि हमें भी पैसे ही भेजना पड़ेगा फिर हमारा सवाल लेंगे आप ऐसी बिल्कुल कोई बात नहीं है सरक कैसी बात कर दिया आपने करें मैं पाश अफते से कोश्चन पूछ रहा हूं अभी रोजारी बायो टेक के उपर इनका प्रस्ट है कि यहां पर क्या वियू नि नहीं पता है कि आपने किस टेवल पर ले रखें या फिर आप लेना चाहा रहे हैं लेकिन सर रोजारी बायो टेक अभी आधा पॉना परसंट के आसपास की आज मजबूती देखने को मिल रही है इस शेयर पर नरे डालें तो पिछले च्छे महीने में करीब 49% के आसपास का रिटर्न यहां पर आता हुआ दिखाई दिया है क्या भविश्च से दिखाई दे रहा है इनके लिए आपको सब्सक्राइब करें एक हजार तक की टार्गेट स्टॉप में देखने को में सकते हैं नेहा आरिया जी का सवाल है गुड़ आफ्टर नून विपुल सर नेहा जी आपको भी बहुड़ आफ्टर नून करें आपका प्रोग्राम बहुत ज्यादा है हम सभी के लिए शुक्रि सब्सक्राइब करें देखने को मिल रहा है और इनकी खरीद का जो भाव इन्होंने बताया है वो 494 है तीन चार रुपय के नुक्सान पर है यह भी इस पस्ट है तो अभी क्या सला रहेगी और जो लोग मध्यम से लंबी ओधी के लिए यहां पर निवेशित हैं उनके लिए भी राए बता दिजे और ओर उवर और पावर में क्या विए निकल के आ रहा है क्योंकि पीस्टी फ्रीव पावर में क्योंकि उसमें श्मय पैसा जो की लंबे समय से लोगों को ठाका रहा है विबूल जी आरी सी अच्छे सपोर्ट के आसपास है और गिसी को भी लॉंग त करना है minimum 9-12 मेने के लिए भी बाई करना है तो यह अच्छे लेवल की आसपास है यहां पर बाई करके चल सकते हैं 490 के आसपास है इसट इनका बाई प्रेस सुनने पाया है पर शॉट टम में मुझे लग रहा है तो शॉट टम में भी मुझे लग रहा है 510-520 तक के लेवल आ उपते है कि युजुली ऐसी होता है पहले पावर्षक्स में मोमेंटम आता है जन पावर पैनलसिंग में आएगा पयंचने को मिलेगा तो मुझे लगज लग रहा है इस टॉक में पाउट नमें 520 तक चाहिए लोंग टम में इसके जो वीकली सपोर्ट से वो 480-490 के आसप तो मुझे लग रहा है 550-560 की लेवल्स करेंट लेवल से देखने को मिल सकते हैं तो अच्छे लेवल्स के आजपाक है यहां से मुझे लग रहा है आप चाहिए निकल कर क्या रही है सर नहीं पीसी बहुत परिशान कर रहा है नहीं पीसी पर क्या करना चाहिए 90-100 के बीच में 92-100 के बीच में ऐसा फसा हुआ है कि लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि एक बार के लिए निकल जाएं क्या तुपल जी आपने से का नहीं पीसी काफी लोग इसमें ट्रेडर फेंडली रहें पर स्टॉक में लाश्ट पांच अच्छे अफ्टों का मुमेंट देखे तो 102 से पर मुझे नहीं लग रहा है अभी कोई मोमेंटम आगा कोई वॉल्यूम का भी अक्षन नहीं है प्राइस का भी अक्षन नहीं है और सभी मुईंग आवरेज इसके नीचे है तो विपल जी मुझे लग रहा है इमिडेट तार्गेट अगर देखे तो 98 के आसपास है और अब रहे थी काफी एक्षन देखने को मिल रहा था सेयद हैदर सहाब हैं और कहरें गुड आफ्टरनून सर मौरपन लैप्स पर क्या व्यू है क्या इसमें अभी भी निव इंट्री कर सकते हैं क्या साथ से आठ महीने का व्यू है कितने टार्गेट तक का एक्सपेक्टेश से फिसला है अठासी नवासी नब्बे के आसपास चल रहा है सर क्या करना चीए मौरपन लैप फार्मा के अंदर बहुत सारी खबरे रही और काफी सारे शेरों में काफी अच्छा मूव दिया है और इस शेर में भी काफी अच्छा मोमेंटम जो है वो बनता हुआ दिखाई दे रही है आपको 100-101 के आसपास से नीचे आया फिर से उस तरब बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है विबल जी मुझे लग रहा है एक बार वापस यह स्टॉक 95-97 तक के जाने के लिए तरियार है क्योंकि 20-day मुई अबरेस से स्टॉक पलटा है एक्जाट्ली न्यूज मन प्लटा कि नाइन चार्बिए लिए एक हजार से ज्यादा दरशक सिर्फ हमारे यूटूब के माध्यम से हमाई साथ जुड़े हुए हैं इसके लावा हमारे फेस्बूक हमारे अब भर भी संख्या में दरशक जुड रहे हैं तो आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद हमِ को समर्थन देने के लिए जितना संभव हो और आप लोगों से ही निविदन है कि अपने जो वाट्सअप इस्टेटस है उस पे इस लिंग को लगाएं ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों परिवार जनों के साथ परिवार के मित्रों के साथ उन सब के साथ शेयर करें ताकि अभी बहुत बहुत नमस्कार सर राकेश जी करें कि प्लीज जो है आईर अफसी के वारें बताईए दोसों से रहें 35 रुपए के 35 रुपए के इनोंने लिये हुए हैं IRFC तो काफी लंबे समय से सर ये होल्ड कर रहे हैं IRFC को ले करके और आप जानना चाहरे हैं कि IRFC में क्या करना चाहिए 158 रुपए का भाव 35 रुपए के इनकी खरीद है निश्यत रूप से काफी अच्छे मुनाफ़े में है अभी जानना चाहरे हैं कि क्या इस्टेट जी होनी चाहिए सर पांच गुना हो गए हैं पैसे कहां पर एक्सिट करना चाहिए नहीं या भी होल्ड करके रखें ज्यादा कुछ होने के लिए इनके पास नहीं है 35 रुपए का भाव है और 158 के आसपास हैं लोड़ाउट इन्होंने काफी 220 तर के भी लेवल जरूर देख रहे हैं क्योंकि रिसेंट ही 220-235 के आसपास रहे हैं तो वहां से स्टॉक जरूर 158-159 हुआ अभी इनके अगर आ इनके पास नहीं पर देखने को मिल सकता है तो कोई दिक्कत नहीं है अगर इनको थोड़ा बहुत दी अगर लगता है कि स्टॉक में और गिराव और जुर्णा सकते हैं तो अपना कौश्ट का पैसा है वह निकाल सकते हैं तो 25 रुपे के आसपास कि इनकी जो च्छों की जो इतने शेडस इन्होंने करें वह निकाल सकते हैं पर बाकि मुझे लगए टॉप में एक मोमेंटम बन सकते हैं आने वाले दुनों में औरु महीने के नजरिये के साथ से और जानना चाहरे है कि क्या भी ये फ्रेश इंट्री के लिए ये जगा सही है छिस्सो चोहतर का भाव यहां पर देखने को मिल रहा है अगर हम देखें तो इस शेर्प में करीब एक महीने के अंदर करीब एक दो परसंट के आसपास की रैली देख विपुल जी अदानी पावर डिफिनेटली बाई करके चल सकते है काफी दिनों के अंदर परफॉर्मेंस के बाद एक बेस फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है एक ही चीज़ का ज्यान रहे है और ये ग्रूप में भी काफी न्यूज़ चलते रहते है तो वो एक चीज़ का जरूर जान रहे है तो डेफिनेटली शॉर्मेशन देखने को मिल सकते है तो ये राय जो है दानी पावर पेनिकल के आ रही है और बिल्कुल जो है बंगलादेश वाले मामले पर आज यहां पर अपडेट भी रही है और कहा ये गया कि अगर बंगलादेश का इवाद जल्दी नहीं सुलस्ता है तो जो एक्सपोर्ट ये बंगलादेश को कर रहे है उसे फिर घरेलू कंपनियों को घरेलू भारबारत के बादार में ही उसे संदीब पर विचार किया रहा है तो यह ब्राए फिलाल निकल कर खाती है और सचीन हमाई साथ जोड़ चुके अगले दर्शक सचिन जी को संदीप माफ किजिए का संदीब जी को नमसकार नमस्कार नमस्कार संदीब जी कहा से बोल रहे हैं कैसे हैं आप जोद्पूर राजस्तान से बोल रहे हैं और अमिता बच्चन जी को नमस्कार अरे सर ये तो मतलब आप कैसी बात कर रहे हैं चलिए मतलब अरे सर बहुत अच्छी बात है सर कैसा अनुबर आँ पदारपन करने का बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सर दो पेर में कई बार बीजी होते नहीं देख पाते हैं तो साम को रिपीट टेलिकास देखते हैं सर शारी सर थाइंक्यू कि आप रिपीट तरिकास देखते हैं बहुत लोग तो शिकायत करते हैं कि आप बेकूब बनाते हैं आपने दोपेर के शो को आप कह रहे हैं कि 11 मिनिट पहरे वो उसकी वज़ा यही है कि फ्रेश अप्लोडिंग से जो लोग नए लोग है उनको थोड़ अच्छा तो क्या सोच के लिया था कितने समय किसी खास कारण की वाज़े से अच्छा चालिए ठीक है विश्णू प्रकाश के ओपर जरा देखते हैं कैस्ती अभी देखने को मिल रही है पचास शेर आपके पास है दो सो पचास के भाव पर और अभी आप ने देखें तो द काफी अच्छी रहली आई और उसके बाद से जब नीचे आने लगा वहाँ पर आपने थोड़ी से इंट्री ली हुई है सर रिकवरी कर तक आएगी विश्णू प्रकाश के अंदर क्या इनका निर्ड़े सही है लुक सकते हैं अभी रम्दे समय के लिए विपल जी स्टॉक डेफिनेटली अच्छा है फंडमेंटली भी अच्छा है वाटर ट्रीटमेंट वगरे के बिजनस में भी है इंफ्राटर स्टोरी है तो मुझे लग रहा है काफी अच्छा है टेक्निकली भी थोड़ा साइड़ वेज है पर मुझे लग रहा है टेक्निक की सला है निचे में stop loss जो लगाना है वो 208 की आसपास लगाना है 208 एक बड़ा सपोर्ट है 210 एक बड़ा सपोर्ट है दो रूपरस के निचे stop loss लगा है पर मुझे लग रहा है यहां 220-222 से स्टॉक परटके वापस एक बड़ा मूँ दिखा सकता है तो चुकिंग की बाइंग काकी उपर की है तो 220-222 आता है तो एड़ करें मुझे लग रहा है वापस इस्टॉक्टी फाइट की तरफ जाने के लिए तैयार है तो आने वाले कुछ दिनों में अच्छा मोमेंटम है हमें भेजा गया है और ये प्यूचने वाले हैं हमारे दर्शक सुनिल बिश जी करें नमस्ते विपुल जी और अरुन जी मैं मुंबई से हूँ बहुत शिवाद अज़र कहरें ओला अलेक्टिक ये स्टॉक पे कौन सा प्राइस में बाइ करना चाहिए लॉंग टर्म इन चाह रहे हैं ओला एलेक्टिक पे आपकी राय कह रही किसे अगें ये स्टॉक एसा स्टॉक है जो काफी ट्रेडर फ्रेंडली या फिर इन्वेस्टर फ्रेंडली दोनों ही तरफ से रहा है और लिस्टिंग के बाद बड़े गेंज दिखाता हूं नजर आ रहा है पर जो भी चाहिंज उक्राम आप डिखने हां जो वाहां से लाग रहा एक क्या सकता है वाहल इनिंको डिखने को मैं। तो एक सो तीन के आसपास करें, मुझे लग रहा है वहाँ से रिस्टोर कापी पेवरेबल है, इक पर में 112, 115 तक के इमिज़ेट टार्गेट बन सकते हैं, तो अच्छे गेंज अगर बनाने हैं तो डिप में बाई करें, 102, 103 के आसपास, टॉप लो लगाना है, वो एक गैप ब कैसे हैं प्रदीब जी, कहां से बोल रहा हैं, सर, मैं आपका बहुत ही आवारी हूँ कि आपके मार्ग देशन में मैं बहुत ही अच्छा कर पा रहा हूँ, अपना पूस्पूलियों क्रियेट करके, धन्यवाँ सर, कि आप कारिक्रम में के निमी दर्शक बने हुए हैं, फिर से जो मेरा रेट सा उसी जा चुका है, तो अभी मैं इसमें क्या करूं सर, आगे क्या रहा हैं सर, चाली ठीक है, आज तो पांच परसंट का अपर सरकिट है, ठारा सो दस पे ले रखें, निस सो नब्य का भाओ यहाँ पर देखने को मिल रहा है, वारी रिनुबल टेक् सकते हैं, और बहुत सवाल आ रहा है, सर, आज के लवारी रिनुबल पर जो है, और जहां पहीं भी हम देख रहे हैं कि रिनुबल सब्द का इस्तमाल हो रहा है, काफी सारे लोगों का रुझान जो है, वहाँ बनता हुआ दिखाई दे रहा है, सर, पिछली एक महीने में 42 प आप लॉस देंगे, ताकि अपना मुनाफाय सुरक्षित रख सकें, या फिर अगर लॉंग टम का व्यू है, तो भूल जाना चाहिए.